आज हम लेकर आए हैं आपके लिए ब्रॉट फिगर 12.5 का जिसका व्यू होगा तो आज की जो हमारी रेक्वाइमेंट है क्लास को लेके वो है आज ब्रेसीर्ट, स्केल, मार्को टैक पैंसिल, इरेजर, ब्रैक मार्कल पैंस तो आपने से जिसको भी ये ब्रॉट फिगर बनाने में प्रॉब्लम होगी कैसे मेजर करना है, जो भी चीजे हैं उसके लिए हमने 10.5 का फ्रेंट गू का जो ब्रॉट बनाया है, सिखाया है इसमें हमारे डेटेल में पूरी वीडियो बनी हुई है जिसमें आपको इसके से कैसे मेजर करना है इसमें डिकली समझाया गया है तो आप जाके पहले वाली वीडियो देख लेए वीडियो देखने के बाद आपको यह वाली वीडियो एजी समझने आ जागा कि कैसे आपको मे तो हम सबसे पहले इस सीट का जो है वो मिरेते हैं अम को यहां है 13 सेंटिमेटर रेना है तो हमने यहां पे फॉंट लगा लिया हैं कि जैसे नीचे पॉंट लगा लिया है वैसे से उपर लिपोंट लिणा लिया है जिससे हमारी राइन जो है वो यहां वहां ना हो सके अब हमको यहां से हमारी ब्लॉक फिगर की जो साइज है वो 12.5 है तो हमको यहां फिर 12.5 इंच देना है हमने इस पॉंट को इस पॉंट को मिला लिया अब इस लाइन को इस लाइन से इस लाइन को इस पॉंट से मिला लिया है तो इस पॉंट में आपने देखा और यह तैन पॉंट पाइफ नहीं देखा तो हमने जाए हमने बैसे नंबरिंग की थी बैसे सेम नंबरिंग इसमें ही होगी वन वन इंच पे हमें एक पॉंट लगा लेंगे बैसे कि थी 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 एक है अँट मैंनड इन नंबरिंग जुं और यहाँ पे तो हमारे सबसे करे हैड की जो विथ है। वह है 3 4 ग्यू। 3 4 का हाफ अगर लेंगे 1.75 सेवन 5 का लेंगे इस इसकेल को हमने लिया कि थिरी फोर्थ का मिड थिरी फोर्थ का मिड लेके इस पेस का स्केल को हमने रख ले थें तैन हमने इसके विथ जो है हुआ हुआ है थो कि यह कि एक टेंड वॉंट फाइफ में हमारे हैड ब्लॉक की जो साइज थी वह रिख एकने इसमें जो हमारी हैड ब्लॉक की साइज है वो है 1.25 तो हम यहां से 1.25 मेजर कर लेंगे बन इंच हमने पहरे लिखा हुआ है कि प्वेंट ओपर यहां पर पॉइंट लगा लिया हमने पॉइंट लगाने के बाद हम सेंग थ्री फॉर्थ का मिड धें देने के बाद हम थ्री पॉर्थ जो है उसका निसाम लगा लेंगे विर्थ लिएंगे निसान रगाने के बार नेक का जो बित है और 1&4 का यहां कि पॉइंट लगा लिए और 1&4 का यहांसे भी पॉइंट लगा लिए है इस है को हम पहले आपको जो भी समझ मेंना आए इस इसे कैसे मेजर करना है और कैसे लेना है तो आप प्लीस हमारी पहली वीडियो में जो 10.5 की बनवाई गई है अप्लेम्ट भी इसमें जाकर देखने इसमें आपको कि बहुत ही अच्छे समझ में आ जाएगा अब यहां से हैडल हो गया आपका यहां से बन फूर आपको मीचे भी आना है नेक के लिए बन पूर आप नीचे आजाओंगे नीची आप आपके पॉइंट लगा लिए आपने पॉइंट लगाने के बाद आप यहां से वन एन हाफ वन एन हाफ जो है वह आपकी नेक की जो है वह लेंथ है हम वनन हाफ आपकी नेक की लेंथ है नेक की लेंथ से ही आपका सोलडल लाहीं जाएगा वर आपका ठीकल्व एंड ठीकल्प जाएगा तो आप यहां से जो आपका नेक रेंप है जहांब आपका आया है यहां से थ्री भाई फोल तो यहां से आपको बन फोल उपर जाना है और बन फोल उपर जाके एक पॉइंट लगा रिजेगा अब यहां से भी आपको चेक करना है कि यह जो दोनों पॉइंट आपने लगाया है वह बिल्कुल सेम है कि नहीं दूरी इसके बित इसके तो सेम है सबसे पहले हैं इस दोनों पॉइंट को आपस में मैच कर देंगे यह देख सकते हैं आपको यह मैच हो गया है अब जो आपका सोल्डर लाइन है और यह नेक का हाफ पोर्जन है इसको आपको इस सोल्डर लाइन से मैच करना है इस दोनों बन गया है अब यहां से इस सोल्डर लाइन से आपको पॉइंट सेवन पाइफ नीचे आना है यहां से पॉइंट से पाइब नीचे पॉइंट लम सेॉट्ट लगा लाइयोऔ अब यह पोइंट जो है इसके जो बेध है वह आपकी वन अन ईगों ऱ वन-उड हम यहां से आपने वन पॉइंगे अब बेस्ट जो है आपका है वह फोर इंच पर फोर इंच पर भी आप पनन हाफ बनन हाफ रे लेजें ओके यह हो गया अब हिप रेंथ जो है हिप रेंथ आपका 5 इंच पर है तो 5 इंच पर भी आप 5 इंच के आपने ले लिया 5 इंच के लेने के बाद आपको थ्री पोर्थ ब्यू रेप पर जाना है और थ्री पोर्थ ब्यू राट जाना है यह हो गया अब आपका एंकल रेंप जो है वह नीचे से 0.75 उपर जाएगा यह आपने पॉंट लगा लिया पॉंट लगाने के बाद अंकल रेंथ की जो बिद है वह है 1 पोर्थ एंड 1 बाइप एंड 1 बाइप एंड यह उद姐ं कि इसपकर मेजर करना है और आपको समझ में को तñ शुदंट खानगी और आप E होगा इसको मैच करने के बाद आपको इसस ओर से बैस के लेंथ जो हैं वह मैच करने में विद्ध उसकी यह वह गया हुग अब इस बैस के से हिप आप जो नहीं ऐसे मिलाग होगी है कि निलाने के बाद हिप को आपको अंकल रेंख से मिलाना है यह नहीं आपको तो आपका और आपका विवाल इसको फूसरा है यह आपका 12.5 को ब्राइब के लिए अब आपको हैंड बनाना है हैंड के लिए आप एकवर कोई भी गैपने लिजिन कि लिए मुझे 1.5 के लिए नहीं है मैं 1.5 कि लोंगी आप जो भी रिजिएगा सेम आप को वही इस बगल भी लेना है कि आपका हैंड का जो भी चीजे हैं वह सेम रहें कि तो ज्यादा अच्छा लेगा गैपने लिए तो इसकी जो रेंथ है आपकी हैंड की वह 4 इंच है यहां से हम स्वोडर से अटैच करते हुए इसको इसको इस पॉंट से मिलाएंगी और यहां स अब यहां से एक खरकी से ब्रोकन लाइन ले जाएंगे जो आपको आगे बताएंगे कसी में आएगे अब यहां से आपको यहां पर तर्च करना है तर्च करने के साथ में यहस के साथ में इसको यह इस इसके लिको मिलाएं और यहां से कि आपका आर्मोर का रेंख आ जाएगा कि यहां पर पॉंट लगा कि आप इसको मिला लेजिए एंड इसको मिलाते हुगे यहां एक ग्लोकिन लाइन आगे तक लेजाएगा अब यहां से आपको हैंड यहां से आपको पॉंट फाइफ हरका सा नीचे जाएए इस वारी राइन से पॉंट फाइफ पे आप हरका सा पॉंट लगा लेजिए फिर टू पॉंट जो है आप उप्पर चल जाएए अब अब जाने के साथ आपको इसको रेज करना है इस वज़े से हरकी राइन ही बनाएगा दाएए इस लाइन को यहां से टो ब्लॉक उप्र जाएए इयहां से हाप你在 बना है हाव त गिसले बना है अब यहांस आपको अ अब यहां से आपको ऐसे नीचे जाना है कि यह राइन जो है ब्लोकन राइन से जाकर तर्च हो जाए तो हमने इसको यहां से ले लिया अब हम यहां से यहां से बहुत आप चाहिए तो यहां से भी पॉण्ट वाइब तो ब्लोक उपपर चाहिए इस चीज का खयार रखेगा यह जो आपको डाउन आए वह वह डाउन जो आप गए हो और यह वारी जो राइन है इस राइन का नीचे वारी राइन का कोई मेजर्मेंट नहीं है इसको डाउन आपको ऐसे करना है जैसे यहां से आप स्केल लिए और यहां से 6.5 पर रखके और यहां से 6.5 पर स्केल लोगे और यहां से मिलाओगे तो आराम से आपका डाउन में आ जाएगा अब इसके बाद यहां से जैसा किने गोला कि अगर आपको यहां पर रगे टू ब्लॉक आप लेने के बाद यहां पर बन बाई फॉर वन बाई फॉर आपको रेना नहीं पहले यहां पर और इसके बाद बाद लिए वारे वारे जो लाईन है वो इसके बिल्कु सामने जाएगी अब यह वारी जो राइन है आप इस पर पॉइंट पर सिस्केर को लिजेंग इस पॉइंट से इस पॉइंट को मिलाते हुए इस राइन का कोई मेजरमेंट नहीं है बस आपको एक आइडिया से हरिका सा इस और राइन से हरिका सा अब जाना है उपर को इसको इसमें जैसे आपने 10.5 अब दूसरा हैंड जो है आपका उसमें आपको एल्बो राइन भी सो करनी है तो आप एक एकवर गैपिंग रेजिए कि आपको क्या चाहिए यहां से हम तो इंच भी 1.5 ले लेते हैं ने यहां से सब से पहले जो आलबो राइन है फोल इंच की हैंड है तू इंच प्राइब का आपको लाइन आएगा तू इंच हमने यहां से यहां जो है ले लिया ले लिया इक एंड सेम एस हैंड जो है वो इस पोस हमें भी बना वेंगे तो फाइनली हमारा यह ब्लॉफ फिर बन चुका है अब इस पर हमको नाम मेंशन करना हैं और फॉर्मिला नाम मेंशन करने के लिए आप मैं रूंगे सीट के स्कॉर्णर से बन टू टू पंट फाइव तो थी त्री इंच लेके मैं यहां से निजान रगा दूंगे ऐसी मैं पुरी राइन खीच वहांगी जो जो हम मुझे चीज़े सो करनी है यहां से में कर दो अब जिस राइन के सामने जो नाम मेंशन करना है वह हम कर लेते हैं तो चलिते हैं आगे आगे हमको हमने जिस फॉलम्ले के बेस बताया है वह फॉलम्ला मेंशन करना हैं यहां पर हमको रिखना है त्री बाई बिल्कु सपाई से बनाएगा देखने में अच्छा लगी अब हेड की जो लेंथ है वो 1.25 है तो हम यहां से 1.25 बना देंगे जिससे हमको समझ में आएगा कि हमारा फॉर्मुला यहां से यहां का फॉर्मुला 1.25 है ऐसे और वर हम फॉर्मुला मेंसन कर देंगे तो हमने यह फॉर्मुला मेंसन कर लिया है आप चाहे तो इसका स्क्रीन सॉट ले सकते हैं जिससे आपको बनाते समय में हेल्थ मिलेगी तो तो